मेरे सबी दोस्तों को नवरात्री की धेर सारी सुपकामना है और ये नवरात्री आपकी जीवन में धेर सारी खुशियां लिक्या है मातारानी आपकी सारी मुरादे पूरी कर दे और चलिए फिर करते हम अपनी नवरात्रों की तैयारी तो ये रात का समय है और मैंने बहुत ही अच्छे से सारी क्लीनिंग कर ली क्लीनिंग वैसे रोजी होती है लेकिन सुबह उटके देर ना हो तो इसलिए अच्छे से क्लीन कर क्योंकि इसमें रखा जाएगा प्रशाद मातरा निके फ्रूट्स वगएरा पान के पत्ते वगएरा तो यह सारे अगा सारा रखने के लिए मैं जितना भी इसमें सामने सब निकाल दूँगी और फ्रिज के कुछ सेक्षन में खाली कर लूँगी जिसे की आरहम से सामन रख सक तो मंदिर तो मैं खोल आई हूँ दर्शन कराई मातरानी के लेकिन अब सबसे पहले चाय पीलूँ जिसे की एनर्जी आजाए पूरे दिन काम करने की तो सबसे पहले हम चाय बनाएंगे और चाय पीने के बाद मैं आपसे मिलती हूँ बहुत ही जल्दी कि लायें लग्डू भौपायं जी की ड्रसेश आ यह वह गही हुमारी माता की चुंद्री यह हाली इनकतर। और ये गौरी माता की और ये अन्यागा दुर्गा जी का बहुत ही सुन्दत बहुत प्यारा लेंगा है ये मेरी बेटी की चोईस है बहुत प्यारा लेंगा लेंगा है और ये भी लेटी माता का सेम सेम लेंगा है ये और बाकी मेरे पास रखे थे तो मैं नहीं लेके आए हू बिल्कुल नए रखे थे दीपावली पर लाई थी और ये उपले हावन करने के लिए देखिए किते प्यारी छोटी-छोटी से उपले मैं लोकल मार्केट से लेके आएं ओनलाइन भी ये मिल सकते हैं ये हमारी लड्डू पॉपाल जी की माला ये शुपास लाके दिखा किती सुन्दर है ये प्यारी-प्यारी ये लड्डू पॉपाल जी की मोकोट ये एक और माला और ये जौ जो हम बोएंगे सुपारी और ये लॉंग लैल्ची इससे प्रशाद लगेगा माता का पान के पत्ते भी में लिखे आएंगे और ये हवन सामिकी हम करेंगे नार्यल इस्तापिद करेंगे दिली मिस्भी लेके आएंगे और ये अब सामन साराई के लेगे और ये सारे पत्ते आम के इससे हम तोरन भी बनाएंगे ये बाहर का तोरन बनाएंगे ठीक है और लोटे में लगेंगे बाकि ये हमारी माता का प्रशाद पंचुमेवा प्रशाद है ये बस इतना ही है और कपूर जिससे की पूजा हूँगी माता चुम और ये है बहुत ही खुश्बूदार धूप बत्ति कर आप लोगों को किया मिल जाए तो जरूर एक बार ट्राई करिएगा और ये कलावा जिससे की हम कॉटन का कलावा इससे हम बत्ति बनाएंगे माता रान जाएंगे तो यह मेरी गवरा माता के कपड़े हो गए क्योंकि एक ही साइस के और ये गड़ेज जी के और यह है हमारे बजरंगली बावा की कपड़े बस यह सारा स्रंगार माता का लेके चलते है इसा और सजाएंगे ठीक है माता कासन बड़ा सा लगाएंगे ना अब इसके लिए माता को ऐसे बिठा लेंगे ईस लेहेंगे की असली खुपसूरती जब माता रानी पहनेंगी तब आएगी और माता रानी का श्रंगार करना मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है तो मैं एकदम खो जाती हूं जब श्रंगार करती हूं इनका और टाइम का भी मुझे पता नहीं लगता मैं आराम से इनको सजाती रहती हूं तो ये लिजे हमारी माता रानी बिल्कुल तैयार हो चुकी है और बहुत ही सुन्धर लग रही है और देखिए अपने आसन पे विराजमान हो चुकी है तो ये त हमारी लचमी माता जो की देखिए कितनी खुबसूरत लग रही है मैं दुरका माता का जैसा लहंगा ही लचमी माता के लिए और एक ही थीम रखिए मैंने जो की जहपुरी प्रेंट होता है उसके साथ मैं और हमारे लड़ू गोपाल जी बहुत ही सुन्धर पोसाक है इनकी और ये पंच मेवा मैं तयार कर ले रही हूं माता के भोग के लिए अब ये नौ दिन सिर्फ जो मेरा प्रशाद है ये सिर्फ माता रानी का है और बाकी भगवान जीों का अलग रहता है यह पंच मेवा प्रशाद में भगवान जी के लिए बनाऊंगी और यह नारियल है जिसे की कट करके इसमें मिलाऊंगी और यहां हम हवन सामिगरी तैयार कर रहे हैं तो इसमें मैंने कुछ बतासे तोड़के डाल लिए और यह हमारी जो हम जोती जलाएंगे उसकी तो पूरे दिन दीपक मुझे दिखाई देता रहा है बहुत अच्छा लगता है नौ दिन पूरी पूरी पॉजिटिव एनरजी रहती है बहुत अच्छा फील आती है और अब मैं जॉब हो रही हूं तो जॉब होते हैं हम लोग और इसके उपर से ना हलकी से मिट्टी डालिए जो कि हम हवन में चड़ाएंगे तो इसे आप बहुत हलका लपेटिएगा क्योंकि इसके अंदर गैस भी बन जाती है दुगा होने से और ये हमारी कलस स्थापना जो हम करेंगे उसके लिए हम तैयारी कर रहे है तो कलस स्थापना भी थोड़ी देर बाद थी मैंने टाइम चेक किया था तो इसलिए मैंने यहां रख दिया और अब हम करेंगे सबसे पहले माता रानी का हवन और इससे ना पूरे घर में इतनी अच्छी खुश्भू पैल जाती है और बहुत ही पॉजिटिव फील होता है तो यह हो गई हमारी अग्यारी और आर्थी अब पूजा ख सब्सक्राइब करने के बाद जब मैं ठक गई थी तो मेरी वेटी को मुझे पर दया अगई और उसने सोचा मम्मी को एनरजी तभी मिलेगी जब कि उन्हें चाय मेलेगी तो वह मेरे लिए चाय बनाने आ गई बहुत मना करने के बाद भी नहीं मानी थी तो अब मैं चाय पि पूजा में बहुत सारा समय चला गया था और यहां मैं अब पहले दर्वाजी के लिए तोरन बना लेती हूं जो कि मैं आम के पत्तों से बना रही हूं आप असोग पगेरा के पत्तों से भी बना सकते हैं बहुत ही शुब माना जाता है इसे इसे काटना है ना मुमी इसे इसे इस ते घुमा दे तोड़ देगा ओड़न अ इसे डिजा अ गेछी वदिना फूलत आपको जिए अधर पत्ते इदर को रहना ईना नहीं है याद आप जटपट बनने वाली एक ब्रत की रेसिपी में आपसे शेयर करती हूँ तो यहां एक चमच मैंने देसी की डाला है और इसमें डालेंगे हम जीरा तो देखें मुफली बूलना में भूल गई क्योंकि जब फॉन पर बात करेंगे तो ऐसी होगा ना मैं यहां अपनी सिस्टर से बात कर ली थी तो अब मुझे दूसरी कड़ाई चड़ानी पड़ेगी और इसमें मैं ड्राइ रोस्ट कल लूंगी से बिलकुल घी वगएरा कुछ भी नहीं डाले हूँ मुफली को आप जरूर डालें इस रेसिपी में बड़ी टेस्टी लगती है अप जीरे वाले इसमें मुफली और एक हरी मिर्च को काट के मिला लिया जो हमने रोस्ट करी थी मुफली यह वही है और बस कटा हुआ और उबला हुआ आलू इसमें एड़ कर देंगे तो थोड़ा सा ठंडा कर लीजे आलू को जिससे की मैस नहीं होगा अच्छे से ऐसी रहेगा पीसेज में और इ इससे न बहुत जादा एनरजी रहती है पूरे दिन तो आप अगर सेंदा नमक खाते तो ऐसे बना लीजे नहीं तो इसको बिना सेंदा नमक के दही वगेरा से खा सकते हैं ऐसे बना के और अगर मेरा वीडियो पसंद आयो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर रूट करिएगा बाबाई